Hello students, we will start with first chapter of 10th class that is chemical reactions and equations. तो इसको Chemical Reactions क्या हैं और Equations क्या हैं, इनको समझने के लिए हम कुछ डेली लाइफ की सिचुएशंस हैं उनके बारे में सोचते हैं। जैसे कि milk is left at room temperature, ठीक है, अगर दूध जो है वो काफ़ी देर तक रखा रह जाता है किचन में, ठीक है, फ्रिज में नहीं रखते हैं उसको समर्स में, तो क्या होता है, आप देखते हो कि दूध का क्या होता है, दूध फट जाता है, ठीक है। और अगर इफ़ एन आयरन तवा, सेकंड क्या है, एक तो हो गया कि when milk is left at room temperature during summers, mainly summers में, विंटर में तो काफ़ी टाइम तक अगर आपने सुबह दूध को उबाल कर शाम तक रखा रहा, बाहर रात तक भी रखा रहा, तो भी बहुत कम चांस है कि वो ख़राब होगा। लेकिन समर्स में क्या होता है कि जो मिल्क है वो ज़्यादा टाइम तक रूम टेम्परेचर पर रखने से वो ख़राब हो जाता है, इसलिए उसको फ्रिज में रखना पड़ता है, ठीक है। और सेकंड पॉइंट क्या है, एन आयरन तवा और पैन या नेल, मतलब कि तवा है या कोई पैन है, बर्तन है खाना पकाने का, या नेल मतलब कील है, that is left exposed to humid atmosphere. Humid का मतलब क्या है, नमी वाला, ठीक है, ह्यूमिड मीन्स नमी वाला टेम्परेचर, जहाँ आर्द्रता हो। अगर आर्द्रता है, बारिश का मौसम है, ठीक है, तो अगर लोहे का तवा है वो रख दिया जाए बाहर एटमॉस्फेयर में, जो वायुमंडल है उसमें क्या है, काफ़ी सारी नमी है, उसके प्रभाव में अगर हम उस तवे को छोड़ देते हैं या कील रखे रह जाते हैं तो कुछ दिन के बाद आप देखते हो कि उनके ऊपर जंग लग जाता है। तो यहाँ पर इसलिए स्पेशली मेंशन की, मेंशन किया है आयरन, आयरन के बने हुए, ठीक है। नेक्स्ट है ग्रेप्स गेट फर्मेंटेड। ग्रेप्स जो है दे गेट फर्मेंटेड, मतलब कि जो अंगूर हैं उनमें से स्मेल सी आने लग जाती है, वो सड़ जाते हैं, कुछ देर रखे रहने से ख़राब हो जाते हैं जब वो, तब उनमें एक अलग तरह की स्मेल आ जाती है। फूड इज़ कुक्ड, जब खाना पकाया जाता है तो आप देखते हो कि जब आ, जो आटा होता है आ, वो कैसा होता है जब सूखा है, और जब हम उसको गूंथ देते हैं पानी डालकर तो वो अलग तरह का हो जाता है। और फिर जब हम उसको रोटी की तरह से बेल कर तवे पर पका लेते हैं तो उसमें कितना फ़र्क आ जाता है। अगर आप गूँथा हुआ आटा है उसको टेस्ट करो तो उसका टेस्ट रोटी के टेस्ट से कितना डिफरेंट होता है, तो वो क्या हुआ और वो क्यों हुआ। और नेक्स्ट है food gets digested in our body. जो फूड हमने खाया था, जो फूड हम खाते हैं किसी भी टाइम पर, कुछ भी खाते हैं, ठीक है, कुछ टाइम के बाद वो हमारी बॉडी में जाकर डाइजेस्ट हो जाता है, मतलब कि पच जाता है। और पचने के बाद वो फूड क्या करता है, हमारी बॉडी को एनर्जी देता है, जो कि हमें वेरियस पर्पसेस के लिए, अलग-अलग एक्टिविटीज़ करने के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। वी रेस्पायर मतलब कि श्वसन करते हैं, हम सांस लेते हैं जब, हम जब सांस लेते हैं तो रेस्पिरेशन जो है ये एक ऐसा वर्ड है, रेस्पिरेशन मीन्स श्वसन। इसको आप सांस लेना नहीं बोल सकते हो सिंपली। ये आप सिक्स्थ चैप्टर जो आपका है लाइफ प्रोसेसेस उसमें समझेंगे कि respiration is not only taking air inside and exhaling air outside, कि सिर्फ सांस लेना और सांस छोड़ना, इसी को ही रेस्पिरेशन नहीं कहते हैं, इसको बोलते हैं ब्रीदिंग। ठीक है, ब्रीदिंग अलग है, ब्रीदिंग है सांस लेना या छोड़ना, और रेस्पिरेशन है कि सांस लेना जब वो अंदर जाती है वो हवा जिसमें कि ऑक्सीजन ज़्यादा अमाउंट में होती है, तो हवा वो, वो जो ऑक्सीजन है वो हमारी बॉडी में जाकर क्या काम करती है, वो सारे जो जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उन सबको मिलाकर और लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड से रिच एयर को बाहर छोड़ देना, इस पूरे प्रोसेस को मिलाकर रेस्पिरेशन कहते हैं। तो क्या-क्या चेंजेस इसमें होते हैं, अगर हम इन सब चीज़ों के बारे में सोचें तो हम ये हमारे दिमाग में आएगा कि इतना कुछ चेंज कैसे हो जाता है, ऐसा चेंज क्यों हुआ। तो क्या हम इन सबको वापस नहीं कर सकते, मतलब कि बैकवर्ड डायरेक्शन में नहीं कर सकते, रिवर्स नहीं कर सकते हैं। जैसे कि रोटी जो है वो पकने के बाद, तवे पर पकने के बाद क्या उसको उस तरह के आट, जैसा आटा था उस तरह से हम उसको वापस चेंज कर सकते हैं? नहीं चेंज कर सकते हैं। तो ऐसा क्यों है? आपने पिछली क्लासेस में नाइन्थ में भी आपने पढ़ा physical changes and chemical changes के बारे में। ठीक है, फिजिकल चेंजेस क्या हैं? सिंपल चेंजेस होते हैं जो कि साइज़ में, शेप में या फिर स्मेल में चेंज हो जाना, जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं सब्सटेंसेस की, पदार्थों की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में अगर चेंज आते हैं तो उनको फिजिकल चेंजेस कहते हैं। लेकिन अगर केमिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंज आ जाते हैं तो हम उन्हें जो है केमिकल प्रॉपर्टीज़ में अगर चेंज आते हैं तो हम उन्हें केमिकल चेंजेस कहते हैं। और जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो एक नया सब्सटेंस बनता है, ए न्यू सब्सटेंस is formed. लेकिन फिजिकल चेंजेस में कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता। फॉर एग्जांपल, आपने एक कागज़ को फाड़ दिया, उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए, कैंची से काट दिया उसको, तो उसमें क्या हुआ? उसमें वो रहा तो पेपर का पेपर ही ना। अभी उसमें ऐसा कुछ चेंज तो नहीं आया ना कि वो पेपर को काटने के बाद वो कुछ और बन गया, सिर्फ उसके टुकड़े हो गए हैं, उसका साइज़ कम हो गया है। अभी भी आप उन टुकड़ों के ऊपर पेंसिल चलाकर लिख सकते हो, चाहे कम लिख सकते हो, तो वो एक फिजिकल चेंज है। ठीक है, वहाँ पर कोई नई चीज़ नहीं बनी है। लेकिन जब हम सब्जी को पकाते हैं तो सब्जी जब कच्ची होती है तो वो कैसी होती है और पकने के बाद उसके टेस्ट में कितना चेंज आ जाता है, एक बिल्कुल नई चीज़ बन जाती है। या फिर अगर हम इन्हीं एग्जाम्पल्स में से लें कि जब मिल्क को समर्स में रूम टेम्परेचर पर बहुत देर के लिए छोड़ दिया जाता है तो उसमें क्या होता है, उसमें पानी अलग हो जाता है और जो उसके अंदर फैट्स होते हैं वो सब अलग हो जाते हैं, हम कहते हैं कि दूध फट गया। ठीक है, तो वहाँ पर एक नया सब्सटेंस बना। ये सभी क्या है, ये सभी हैं केमिकल चेंजेस। ठीक है, तो ये केमिकल चेंजेस जो हैं एक्चुअली क्या हैं, इनमें केमिकल रिएक्शन हुई है। ठीक है, आप इसमें देखिए कि यहाँ दिया हुआ है You whenever a chemical change occurs, जब भी कोई केमिकल चेंज होता है, कोई भी रासायनिक परिवर्तन होता है, तो हम कहते हैं कि एक chemical reaction has taken place. तो जब केमिकल रिएक्शन हो रही है या जो केमिकल रिएक्शन हो रही है उसी को ही हम केमिकल चेंज कहते हैं, या जब केमिकल चेंज होता है तो हम कहते हैं केमिकल रिएक्शन हुई है। ठीक है, केमिकल रिएक्शन में हमेशा एक नया सब्सटेंस बनता है। ठीक है, तो अब हम केमिकल रिएक्शन को समझने के लिए एक एक्टिविटी देखते हैं। वो एक्टिविटी ये है मैग्नीशियम रिबन वाली। मैग्नीशियम रिबन को जब हम बर्न करते हैं, ठीक है, तो ये एक्टिविटी है। एक्टिविटी जहाँ भी बर्निंग की एक्टिविटीज़ होती हैं, अगर आपको स्कूल में भी करवाई जाती हैं, जहाँ पे भी कोई चीज़ जलानी है, बर्न करना है, उसको जलाना है, तो वहाँ पर वो एक्टिविटीज़ बहुत ही ध्यान से करनी होती हैं और अपने आप से स्टूडेंट्स को या बच्चों को अकेले खड़े होकर ऐसा नहीं करना चाहिए। ये स्पेशली हमेशा बताया जाता है। और जब भी ऐसा कुछ करते हैं तो अपने आप को उस जो हमारा बर्नर होता है उससे दूर रखना होता है, ध्यान रख के काफ़ी सेफ्टी के साथ। तो इसके लिए क्या करते हैं, एक मैग्नीशियम रिबन लेते हैं। मैग्नीशियम रिबन जो है पतला सा रिबन की तरह से चमकता हुआ सिल्वरी वाइट कलर का रिबन होता है। ठीक है, तो वो लैब्स में भी मिल जाता है, इस तरह से उसका रोल बना हुआ रखा होता है लैब्स के अंदर। ठीक है, सिल्वरी वाइट पतला सा रिबन होता है। आ, उसको इस इससे पकड़ना है। ये क्या है, ये है टोंग, ठीक है, चिमटी की तरह से चिमटी है ये। इससे उस रिबन को पकड़ना है, क्योंकि हमें हाथ में लेकर इस रिबन को नहीं जलाना है डायरेक्टली, हमें टोंग से पकड़ना है ताकि हमारा हाथ जो है वो बर्नर से दूर रहे। फिर हम इस मैग्नीशियम रिबन को जब बर्नर में ले जाते हैं, जलाते हैं, तो बहुत ही वाइट कलर की चमकदार एकदम से उसमें से फ्लेम निकलती है। जब भी रिबन जलता है तो, मैग्नीशियम रिबन जलता है तो एक बहुत ही ब्राइट वाइट कलर की फ्लेम निकलती है। और अब कोई चीज़ जलेगी तो क्या होगा, उसका कुछ ना कुछ राख तो बनेगी ही। तो इसमें भी ऐसे होता है, मैग्नीशियम रिबन जलता है तो जो उसमें प्रोडक्ट बनता है जलने के बाद जो राख बनती है उसको ये हम नीचे इसमें कलेक्ट कर लेते हैं, वॉच ग्लास में कलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, अभी यहाँ लिखा हुआ है मैग्नीशियम ऑक्साइड, हम नहीं कह रहे हैं इसको मैग्नीशियम ऑक्साइड है या क्या है, हम अभी इसको बाद में देखेंगे। ठीक है, ये जलाने के बाद हम क्या करते हैं, बर्नर को ऑफ कर देते हैं। अब हम इस वॉच ग्लास को उठाते हैं और इसमें देखते हैं जो हमें प्रोडक्ट मिला है, जो इसके अंदर राख मिली है। जो रिबन था, हमने स्टार्ट किससे किया था, रिबन से, और रिबन कैसा था, सिल्वरी वाइट का बहुत ही चमकदार रिबन था। ठीक है, लेकिन जलने के बाद क्या हुआ, वो वाइट कलर की राख में बदल गया और उसमें तो बिल्कुल भी चमक नहीं है। इसका मतलब जो है, और आप उसको हाथ में उठाओगे तो वो गिरती चली जाएगी। रिबन को आप इजीली हाथ से पकड़ सकते थे, ठीक है, लेकिन इसको नहीं पकड़ सकते। तो बहुत सारे चेंजेस आ गए, एक नया सब्सटेंस बन गया and this is a chemical reaction. ठीक है।
You must have observed that magnesium ribbon burns with a dazzling white, बहुत ही ब्राइट वाइट फ्लेम के साथ जलता है and changes into a white powder. This powder is magnesium oxide. इसका जब टेस्ट किया जाता है बाद में कि ये क्या है, तो आप, हम तो अब बता सकते हैं कि ये मैग्नीशियम ऑक्साइड है, बट ये कोई भी प्रोडक्ट बनता है ना तो पहले उसको चेक करते हैं कि एक्चुअल में ये है क्या। तो पता चला ये कि मैग्नीशियम रिबन जब, जब जलता है तो क्या बनता है, उसमें मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बना कैसे? मैग्नीशियम ऑक्साइड ऐसे बनता है कि किसी भी चीज़ को जलने के लिए you know what is required, that is oxygen. कोई भी चीज़ तभी जलती है जब उसको ऑक्सीजन मिलती है, ठीक है। हम कहते हैं कि एयर मिलती है, एयर की प्रेजेंस होना, वायु की प्रेजेंस होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन वायु में भी क्या होना चाहिए, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के बिना कोई भी चीज़ जलेगी नहीं। हमने इसमें किसको जलाया, मैग्नीशियम को जलाया। जब हमने इसको जलाया, बर्न किया, ठीक है, तो ये मैग्नीशियम जो है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है and it forms M G O. And अगर ये मैं बैलेंस लिख रही हूँ इक्वेशन, ये बाद में हम करेंगे कि बैलेंसिंग कैसे करते हैं। तो ये सब्सटेंस क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। आप फॉर्मूलाज वगैरह बनाने के बारे में, उनके नाम क्या होते हैं, ये सब आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड कैसे बना, when magnesium reacted with oxygen of air then it get converted to या it give, it gave magnesium oxide. तो क्या प्रोडक्ट बना, नया प्रोडक्ट बना है, नया सब्सटेंस बना है, इसलिए हम इसे एक Chemical Reaction कहते हैं, ठीक है। अब Chemical Reaction होती क्या है, Chemical Reaction जो है उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक, एक बीच में होता है एरो, दोनों जो पार्ट है वो एरो से सेपरेटेड होते हैं, ये हमारा एरो है, ठीक है। जो इधर वाला पार्ट है जो हमारे लेफ्ट हैंड की तरफ है उसको हम लेफ्ट हैंड साइड कहते हैं, और जो हमारे राइट हैंड की तरफ है जो पार्ट उसको हम राइट हैंड साइड कहते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड में जो रिएक्ट करते हैं सब्सटेंसेस, ये सब्सटेंसेस आपस में इन्होंने रिएक्ट किया, अभिक्रिया की, तो उनको बोलते हैं रिएक्टेंट्स, ठीक है। और जो बना, कोई फैक्ट्री होती है, फैक्ट्री में कोई सामान बनता है उसको क्या कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं ना। तो यहाँ भी जो बना है, जो नए सब्सटेंस बने हैं, that is known as product. ये आपको ध्यान रखना है। ये एक सिंपल केमिकल इक्वेशन है, ठीक है। यहाँ ये मैंने Chemical Reaction लिखी है किसकी, when magnesium react with oxygen. और जब हम इसको, जो हमने Chemical Reaction की बात करी, magnesium burns in oxygen to give magnesium oxide, जब हम उसको इस तरह से लिख देते हैं तो इसे कहते हैं केमिकल इक्वेशन। किसी भी Chemical Reaction को जब हम उसमें पार्टिसिपेट करने वाले रिएक्टेंट्स और बनने वाले प्रोडक्ट्स के सिंबल्स की फॉर्म में लिख देते हैं तो वो कहलाती है केमिकल इक्वेशन। इसके बारे में हम डिटेल में करते हैं अब।
तो ये एक और एक्टिविटी इसमें दी हुई है, Chemical Reactions को थोड़ा सा और ज़्यादा बताया हुआ है। इसमें एक एक्टिविटी ये है कि take a few zinc granules in a conical flask और ए टेस्ट ट्यूब। जिंक के कुछ टुकड़े लेने हैं, उनको एक ये कोनिकल फ्लास्क होती है, this is conical flask, यहाँ लिखा भी हुआ है, ठीक है। कोनिकल फ्लास्क या टेस्ट ट्यूब में लेते हैं और जिंक ग्रेन्यूल्स जो टेस्ट ट्यूब में ली हुई है उसके अंदर हम ड्रॉपर से, ड्रॉपर से डालना है, क्योंकि एसिड जो है हमें पता है कि वो डेंजरस होता है, हाथ पे या कपड़ों पर नहीं गिरना चाहिए। डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है, डाइल्यूट, डाइल्यूट मतलब जिसमें पानी ज़्यादा है, थोड़ा सा कम खतरनाक है लेकिन फिर भी जलन तो वो करेगा जब गिरेगा तो। डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या सल-, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, दोनों में से कोई भी हम जिंक ग्रेन्यूल्स जो हमने टेस्ट ट्यूब में ली थी उसके ऊपर डालते हैं, ठीक है। और फिर हम क्या देते हैं, जैसे ही आप एसिड डालोगे ना उसके ऊपर बहुत ज़्यादा टेस्ट ट्यूब के अंदर बबल्स बनने शुरू हो जाते हैं, बहुत तेज़ी से बबल्स बनने शुरू हो जाते हैं। और जो कोनिकल फ्लास्क आपने ली या फिर आपने जो टेस्ट ट्यूब ली वो अगर आपने हाथ से पकड़ी हुई है ना तो वो गर्म हो जाती है। हाथ से वैसे पकड़ते नहीं हैं, पकड़ते टोंग से ही हैं, जैसे अभी पिछली एक्टिविटी में मैंने बताया, लेकिन टोंग से पकड़ा हुआ है, आप हल्का सा हाथ अगर लगा के दे, बिल्कुल हल्का सा टच करके। वैसे ये परमिसिबल नहीं है कि जब भी आप Chemical Reactions करवा रहे हो तो आप गर्म या ठंडा चेक करने के लिए हाथ लगाएँ। मोस्टली जो है यूजुअली क्या यूज़ करते हैं, थर्मामीटर यूज़ करते हैं ये देखने के लिए कि टेम्परेचर बढ़ा या कम हुआ। लेकिन अगर फिर भी हम उसको हल्का सा हाथ लगाएँगे तो हमें लगेगा कि वो बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है, ठीक है। तो फ्रॉम the, और एक एक्टिविटी, एक तो ये हो गई जिंक ग्रेन्यूल्स को के अंदर जब हमने सल्फ्यूरिक एसिड या हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला डाइल्यूट, तो उसमें से बबल्स निकलने शुरू हो गए। यहाँ पर नहीं दिया हुआ क्या है तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ बबल्स आर फॉर्म्ड, ठीक है। अब ये बबल्स किस चीज़ के हैं वो नहीं पता। जब भी बबल्स बन रहे हैं ना, it means कि उसके अंदर कोई गैस प्रोड्यूस हो रही है, जो रिएक्शन हो रही है ना उसमें कोई गैस प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। अब ये एक और एक्टिविटी है, take lead nitrate solution in a test tube. आप जो मैं ये करवा रही हूँ आप साथ साथ इसको अपनी बुक में या नोटबुक में नोट कर सकते हो जो मैं लिख रही हूँ इसमें। Take lead nitrate solution in a test tube. Lead nitrate zinc granules यानी कि जिंक, जिंक का फॉर्मूला पता है आपको, ठीक है। सल्फ हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या होता है, formula H C L and sulphuric acid is H two S O four, ठीक है। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं लेड नाइट्रेट। लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला आप अपने आप से वैसे तो ट्राई करना चाहिए आपको, ये लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला है। इसे हम सॉल्यूशन की फॉर्म में लेना है हमें, इसको डिज़ोल्व करके वाटर में, वाटर में घोल कर थोड़ा सा, फिर हमें एक टेस्ट ट्यूब में लेना है, उसमें डालना है पोटेशियम आयोडाइड का सॉल्यूशन। मतलब दो टेस्ट ट्यूब लेनी है, दोनों में आपको पानी लेना है।
एक में डालना है लेड नाइट्रेट और उसको डिज़ोल्व कर लेना है, दूसरे में डालना है पोटेशियम आयोडाइड और उसको डिज़ोल्व कर लेना है। अब क्या करना है, हमने जो दोनों टेस्ट ट्यूब थी ना, फर्स्ट एंड सेकंड, जिसमें कि लेड नाइट्रेट का सोल्यूशन और पोटेशियम क्लोराइड सोल्यूशन था, ठीक है, उन दोनों को हमने मिक्स कर देना है। पोटे इसको हमने क्या करना है, हमने इस टेस्ट ट्यूब में डाल देना है, लेड नाइट्रेट वाले टेस्ट ट्यूब में। तो क्या होगा, तो क्या होगा उसके अंदर हमने लिया था सोल्यूशन, सिंपल घोल, जैसे कि नमक का घोल होता है ना, नमक का घोल कैसे दिखता है, पानी जैसा ही दिखता है, हमें दिखता है कोई उसमें नमक है, नहीं पता चलता, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही दिखेंगे ये दोनों भी। लेकिन जैसे ही हम इन दोनों को मिक्स करते हैं तो इसके अंदर जो है हम देखते हैं वाइट कलर का पाउडर बन जाता है। इसके अंदर क्या होता है, वाइट कलर का पाउडर बन जाता है इन दोनों को मिक्स करते ही, ठीक है। तो ये तो जिंक वाली एक्टिविटी यहाँ पर दिखाई हुई है। तो हमने जो तीन एक्टिविटीज़ देखी ना, फर्स्ट वाली एक्टिविटी हमने क्या देखी, फर्स्ट वाली एक्टिविटी में क्या था कि मैग्नीशियम को जब बर्न किया तो उसमें वो पाउडर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। और सेकंड वाली इस एक्टिविटी में हमने क्या देखा, जिंक, वैसे सेकंड एक्टिविटी लेड नाइट्रेट वाली है, फिर भी कोई बात नहीं, जिंक नाइट के बारे में हमने डिस्कस किया तो हम इसकी बात करते हैं। इसमें मैंने आपको क्या बताया कि इसमें क्या बनते हैं, बबल्स बनते हैं, है ना। तो इसमें क्या हुआ था, इसमें बबल्स बने थे। बबल्स बनने का मतलब मैंने आपको बता दिया कि गैस बनती है, तो ये लिखा हुआ है, ठीक है। अभी मैं इसको समझा रही हूँ ये क्या है। और यहाँ पर क्या हुआ, ये जिंक ग्रेन्यूल का हो गया, और जो लेड नाइट्रेट वाला था इसमें क्या हुआ, इसमें वाइट कलर का पाउडर सा बन गया, यानी कि क्या बना, एक सॉलिड सब्सटेंस बन गया। आपने जो दो सॉल्यूशन लिए थे वो कौन सी फॉर्म में थे, वो थे लिक्विड फॉर्म में, लेकिन जब आपने दोनों को मिक्स किया तो उसमें सॉलिड पाउडर बन गया वाइट कलर का। तो इसका मतलब क्या हुआ, चेंज इन स्टेट, लिक्विड से सॉलिड बन गया, ठीक है। और जो हमने मैग्नीशियम वाला देखा, हमने देखा कि वो सिल्वरी वाइट कलर का था मैग्नीशियम रिबन, लेकिन वो वाइट कलर के पाउडर में कन्वर्ट हो गया। चेंज इन टेम्परेचर, इसमें हमने ये भी देखा टेम्परेचर चेंज हो गया, गर्म हो जाता है वो, ठीक है। तो ये जो तीन एक्टिविटीज़ हैं, ये तीनों में जो जो चेंजेस हुए, अगर उनमें से कोई भी एक चेंज होता है, आप कोई भी कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, जैसे किसी चीज़ को आप दूसरी में मिला रहे हो, ठीक है, या किसी चीज़ को गर्म कर रहे हो, अगर इन चार में से कोई भी एक चेंज होता है तो आपको समझ जाना है कि इसके अंदर केमिकल रिएक्शन हो रही है, ठीक है। या तो गैस इवॉल्व होती है, गैस प्रोड्यूस होती है, या स्टेट चेंज हो जाती है, लिक्विड से सॉलिड बन जाता है, ठीक है, या सॉलिड से लिक्विड, ठीक है। और टेम्परेचर में चेंज हो सकता है, गर्म भी हो सकता है सॉल्यूशन, ठंडा भी हो सकता है हाथ लगाने पर, ठीक है, या फिर कलर में चेंज हो जाता है। इनमें से अगर कुछ भी होता है तो हम कहते हैं कि केमिकल रिएक्शन हुई है। और अब आपको ये भी समझना ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं है कि इनमें से कुछ एक ही हो, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, या सारे भी हो सकते हैं। जैसे मैंने आपको जिंक वाले में बताया कि टेम्परेचर भी बढ़ जाता है और गैस भी प्रोड्यूस होती है, ठीक है।
तो और इसके बाद जो है ये तो था हमारा Chemical Reactions क्या होती हैं, ठीक है। अब जो हम पढ़ेंगे केमिकल इक्वेशन के बारे में, जैसे मैंने आपको बताया केमिकल इक्वेशन अभी मैग्नीशियम और ऑक्सीजन की जब रिएक्शन हुई तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, उसको मैंने आपको केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में लिखकर दिखाया था। अब हम उन्हीं केमिकल Equations के बारे में बात कर रहे हैं। बहुत ही सिंपल सी बात है, आपको ध्यान रखना है। केमिकल चेंज कोई होता है तो हम उसे केमिकल रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। या हम कहते हैं कि केमिकल चेंज हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि केमिकल रिएक्शन हुई है। अगर कोई नया सब्सटेंस बनता है तो हम कहते हैं केमिकल चेंज हुआ है, ठीक है। तो एक्चुअली जो है वो केमिकल चेंज क्यों हुआ है, क्योंकि केमिकल रिएक्शन हुई थी, उसमें वो नया सब्सटेंस बना था। अब जब हम उस केमिकल रिएक्शन को उसमें भाग लेने वाले रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के सिंबल या फॉर्मूला का यूज़ करके सिंपल फॉर्म में लिख देंगे तो वो हो जाएगी केमिकल इक्वेशन, ठीक है। तो अब हम देखते हैं केमिकल इक्वेशन क्या होती है। जैसे ये लिखा हुआ है, अब आप देखो, ठीक है, ये क्या है एक्चुअली, ये तो है word equation, this is word equation. Word के फॉर्म में लिखा हमने। मैग्नीशियम हमारा सॉलिड था, जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया उसने तो क्या बन गया, एरो लगाया हमने बीच में और बन गया मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो हमने यहाँ पर वर्ड्स लिखे हैं ना, हमने सिंबल तो यूज़ नहीं किए हैं, ठीक है। लेकिन जब हम सिम इसको कहेंगे वर्ड इक्वेशन, केमिकल इक्वेशन का कब कहेंगे, जब हम इनको इनके सिंबल और फॉर्मूला की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। तो हम ऐसा क्यों करते हैं, हम सीधा ही क्यों नहीं लिख देते हैं कि when magnesium react with oxygen it gives magnesium oxide, when magnesium is burnt in oxygen it produce magnesium oxide. तो थोड़ा लंबा हो जाता है ना पूरा सेंटेंस लिखना, ठीक है। और यहाँ आपको क्या करना है, यहाँ आपको सिर्फ इतना ही लिखना है, magnesium plus oxygen gives magnesium oxide, बहुत ही सिंपल है। और इसको और भी सिंपल बनाना है तो इनको सिंबल्स की फॉर्म में लिख देते हैं, और भी छोटा हो जाएगा ये magnesium plus oxygen gives magnesium oxide. यहाँ तो और भी कम टाइम लगा हमें लिखने में, ठीक है। तो ये सिंप्लीफाई करने के लिए होता है। Description of a chemical reaction in a sentence form is quite long. अगर हम किसी केमिकल रिएक्शन को डिस्क्राइब कर रहे हैं सेंटेंस के रूप में तो वो लंबा है। It can be written in a shorter form, इसको हम छोटे रूप में लिख सकते हैं। सबसे सिंपल तरीका है इसको वर्ड इक्वेशन की फॉर्म में लिखना, ठीक है। तो वर्ड इक्वेशन में जैसा मैंने वर्ड इक्वेशन में भी वही है, केमिकल इक्वेशन में भी वही है जो मैंने आपको बताया था कि जो रिएक्टेंट्स जो हैं वो लेफ्ट हैंड साइड पर लिखे जाते हैं और बीच में उनके प्लस लगाया जाता है, जैसे ये प्लस लगाया गया है, ठीक है। और इसी तरह से जो प्रोडक्ट्स हैं वो राइट हैंड साइड पर लिखे जाते हैं, और अगर एक से ज़्यादा प्रोडक्ट है तो उनके बीच में भी प्लस लगाया जाएगा, और एक एरो लगाया जाता है जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ है, ठीक है, जो हमें क्या बताता है, जो हमें डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन बताता है। डायरेक्शन का मतलब कि ये जो सब्सटेंसेस हैं इनसे ये बना है। अगर ये एरो है ना तो इसका मतलब है कि इन सब्सटेंसेस से ये बना है। तो ये डायरेक्शन बता रहा है ना कि डायरेक्शन क्या है रिएक्शन की, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन से मैग्नीशियम ऑक्साइड की तरफ, ठीक है। तो ये है कि किस तरह से हम एक केमिकल इक्वेशन को लिखते हैं, ठीक है। अब थोड़ा और केमिकल इक्वेशन के बारे में हम जानते हैं, थोड़ा सा तो हमने कर ही लिया है, वैसे सिंपली हम यही लिखते हैं, ठीक है। फिर ये कह रहा है कि is there any other shorter way for representing chemical equation. तो ये अभी साथ साथ मैंने उसमें आपको बता दिया कि हम एक वर्ड इक्वेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं किसी केमिकल रिएक्शन को, या हम उससे भी छोटा जो है वो क्या है, उससे छोटा है केमिकल इक्वेशन को की फॉर्म में हम उसको लिख सकते हैं, ठीक है। They can be made more concise and useful, हम उनको और यूजफुल फ़ायदेमंद बना सकते हैं अगर हम वर्ड्स की जगह पर केमिकल फॉर्मूला या सिंबल यूज़ करें। A chemical equation represents a chemical reaction. तो ये जो केमिकल इक्वेशन है ये क्या बता रही है हमें, ये हमें केमिकल इक्वेशन के बारे में बता रही है कि ये केमिकल, सॉरी, ये केमिकल इक्वेशन हमें क्या बता रही है, ये हमें बता रही है कि कौन सी केमिकल रिएक्शन हुई है, ठीक है। तो ये वर्ड इक्वेशन मैंने पहले भी लिखकर बताई है आपको, magnesium plus oxygen gives magnesium oxide, उसी का ही केमिकल इक्वेशन ये लिखी हुई है, M G plus O two gives M G O, ठीक है। अब क्या है, अब केमिकल इक्वेशन को ऐसे ही लिखकर छोड़ नहीं देना होता, दोनों साइड पर जो भी एलिमेंट है अलग-अलग तरह के, इस साइड पर कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, इस साइड पर एलिमेंट्स हैं मैग्नीशियम और ऑक्सीजन। एलिमेंट, एलिमेंट को हम सिर्फ ऐसे लिखेंगे, ठीक है। और इस साइड पर भी यही है, सेम होंगे दोनों तरफ, एलिमेंट्स तो सेम होंगे, अलग-अलग लिख रहे हैं हम इनको, लेकिन दोनों तरफ इनकी संख्या, इनका नंबर, टोटल नंबर इक्वल होना चाहिए। अब आप देखो यहाँ पर क्या है, मैग्नीशियम एम जी कितना है, वन, और यहाँ कितना है मैग्नीशियम वन, ऑक्सीजन कितनी है यहाँ, ऑक्सीजन है टू, नीचे टू लिखा है ना तो हम इसको आगे भी लिख सकते हैं। यहाँ ऑक्सीजन कितनी है, वन, तो इक्वल तो नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि एक ऑक्सीजन कहीं खो गई, गायब हो गई, कहीं निकल कर चली गई। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता है। जब भी हम रिएक्टेंट्स लेते हैं, जितना टोटल रिएक्टेंट आपने लिया था, अगर हम मास की बात करें, द्रव्यमान की बात करें, टोटल जितने रिएक्टेंट्स आपने लिए थे ना, उतने ही ग्राम आपको प्रोडक्ट भी मिलेगा ही मिलेगा।
अगर कुछ कम है उसका मास जो प्रोडक्ट्स मिले हैं तो इसका मतलब है कि कुछ मास हीट में चेंज हो गया या कुछ कोई गैस उसमें बनी थी जो कि हम एक कलेक्ट नहीं कर पाए और वो निकल कर बाहर चली गई। तभी हो सकता है कि थोड़ा बहुत चेंज आ जाए वे दोनों रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के मास में। अदरवाइज जो टोटल रिएक्टेंट्स का टोटल मास है that is equal to total mass of products. ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ भी मैग्नीशियम दो होनी चाहिए, तो मैग्नीश सॉरी ऑक्सीजन दो होनी चाहिए यहाँ पर भी। तो लेकिन अगर हम ऑक्सीजन को दो करते हैं तो हमें मैग्नीशियम को भी दो करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन तो दोनों जुड़ गए आपस में। ये तो एक केमिकल फॉर्मूला है, फॉर्मूला को तो हम चेंज नहीं कर सकते कि हमने सोचा कि हम टू जो है ना मैग्नीशियम यहाँ ऑक्सीजन के नीचे लगा देते हैं, हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि तो फॉर्मूला बदल जाएगा। हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर ऑक्सीजन लगा सकते हैं, हम यहाँ टू लगा सकते हैं ऑक्सीजन बढ़ाने के लिए। ठीक है, यहाँ टू लगाने का मतलब है कि ये जो है ना पूरा, ये इसका नंबर टू हो गया, मीन्स ऑक्सीजन भी दो हो गए हैं, मैग्नीशियम भी दो हो गए हैं। लेकिन इस साइड तो मैग्नीशियम एक है और मैग्नीशियम यहाँ पर कैसा है, मैग्नीशियम अलग है बिल्कुल, तो इसलिए हम इसको टू लिख सकते हैं। ठीक है, ये तो अभी मैंने आपको सिंपल बताया बिल्कुल। हम और एग्जाम्पल्स के साथ केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना सीखेंगे। इसको हम बैलेंसिंग कहते हैं, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन, जहाँ पर कि total number of atoms of any element on both the side are equal, तो वो होती है बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन, संतुलित करना इक्वेशन को कि दोनों तरफ बराबर बराबर रहे, एक तरफ ज़्यादा एक तरफ कम ना रहे। ठीक है, तो ये मैंने आपको एक सिंपल एग्जांपल बताया बैलेंसिंग का, हम और एग्जांपल्स भी करेंगे। आ, आ, बस यहाँ पर आपको समझना ये है कि बैलेंसिंग की ज़रूरत क्यों है। आ, अगर number of atoms of each element on दोनों साइड पर सेम नहीं है, then the equation is unbalanced because mass is not the same on both side. यही मैंने आपको बताया, दोनों तरफ अगर सेम नहीं है एटम्स का नंबर तो इसका मतलब दोनों तरफ टोटल मास सेम नहीं है। और ऐसी केमिकल इक्वेशन जो है is a skeletal chemical equation. जैसे होता है ना कि एक इंसान है, ठीक है, जब तक आपने क्या किया, ए, मतलब कि एक अगर हमारे पास स्केलेटन है, स्केलेटन क्या होता है, हड्डियों का ढांचा, हड्डियों के ढांचे को देखकर नहीं बता सकते ना कि आप ये किसका होगा, लेकिन जब उसके ऊपर जो है स्किन है या हम कहें कि चर्बी है, फैट वगैरह है, सब कुछ उसके ऊपर लग जाता है, उसकी तभी उसकी शक्ल सूरत बनती है ना, तभी एक इंसान दूसरे इंसान से अलग दिखाई देता है। ठीक है, तो ये जो हमने लिखी है ना यहाँ पर, अगर हम ये सारा हटा दें अगर हम ये सारा हटा दें तो ये जो हमने लिखी है ये एक स्केलेटन इक्वेशन है, एक्चुअल इक्वेशन नहीं है ये, ये स्केलेटल इक्वेशन है, ठीक है। इसको हमें बैलेंस करना पड़ेगा। ओके, तो ये आपको अच्छे से रिवाइज़ करना है, पढ़ना है, ध्यान से आपको देखना है कि क्या-क्या, अ, चेंजेस हो सकते हैं, अ, जिनको हम देखकर बता सकते हैं कि केमिकल रिएक्शन हुई है। आप इन्हें अपनी नोटबुक में नोट करिए और इसको chemical equation and chemical reaction की डेफिनेशन आप लिखिए, अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। केमिकल रिएक्शन क्या है? It is representation, sorry, chemical reaction, uh, is a chemical, whenever a chemical change occurs then there is a chemical reaction, ठीक है। और केमिकल इक्वेशन क्या है? Chemical equation is symbolic representation of a chemical reaction. बहुत ही सिंपल वर्ड्स में आप लिख सकते हो, ठीक है। बैलेंसिंग करना हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।